इस वीडियो में हम जानने वाले हैं chicken pox मतलब जिसे माता या चेचक कहा जाता है, वो अगर माँ को हुआ है तो वो क्या अपने बच्चे को दूध पिला सकते हैं या फिर नहीं, मतलब ब्रेस्ट फीडिंग अपने बच्चे को करा सकती है या फिर नहीं, या हमें chicken pox हुआ है तो हमें क्या khana chaiye और हमें क्या नहीं khana chaiye, वो सब कुछ हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। Hello friends, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम है Pooja Sahu. पहले तो हम जानेंगे कि अगर माँ को chicken pox हुआ है तो वो अपने बच्चे को दूध पिला सकती है या फिर नहीं। जी हाँ, अगर माँ को chicken pox हुआ है फिर भी वो अपने बच्चे को दूध पिला सकती है। जो वायरस होता है वेरिसेला जोस्टर नाम का, जिसके वजह से chicken pox होता है, वो वायरस जो है वो माँ के दूध में मौजूद नहीं होता है। इनफैक्ट माँ के दूध में ऐसे एंटीबॉडीज़ मौजूद होते हैं जो बच्चे को chicken pox होने से बचाता है। लेकिन अगर माँ को निप्पल में ही ब्लिस्टर आ गए, मतलब chicken pox के दाने आए, तो उस कंडीशन में नहीं पिलाया जाता है दूध, क्योंकि वो क्या होता है, बच्चे के डायरेक्ट बॉडी में वो वायरस एंटर कर जाता है, इसलिए दूसरे ऑप्शन से दूध पिलाया जाता है, जैसे बॉटल्स वगैरह में क्या यूज़ किया जाता है, लेकिन डायरेक्ट बच्चे को दूध नहीं पिलाया जाता है। इंपॉर्टेंट स्टेप यह होता है कि जो माँ के जो शरीर में बाकी जगह पे जो पानीदार दाने आए हुए उनके कॉन्टेक्ट्स में आने से बच्चे को रोकना चाहिए, क्योंकि जो chicken pox के पानीदार दाने होते हैं उनके अगर कॉन्टेक्ट में डायरेक्ट बच्चा आ जाता है तो बच्चे को chicken pox होने के चांसेस होते हैं। बच्चे को दूध पिलाते वक्त माँ को कुछ सावधानियाँ बरतनी चाहिए, जैसे कि अगर बच्चे को दूध पिला रही है तो बाकी जगहों पे कोई कॉटन का कपड़ा रख देना चाहिए, जहाँ पे chicken pox के दाने आए हुए वो कॉटन का कपड़ा रख के वो माँ अपने बच्चे को दूध पिला सकती है। इसके अलावा जब भी वो बच्चे को हाथ लगाती है या फिर हाथ लगाने के पहले अच्छे से उन्हें हाथ धोना चाहिए। बच्चे को क्या होता है कि अगर वो दाने के कांटेक्ट में आ गया जो मम्मी को हुआ है, तो उस बच्चे का क्या करना चाहिए, साबुन से या फिर पानी से वो जो एरिया है उसे धुल देना चाहिए, मतलब वॉश करना चाहिए। लेकिन आप प्रेग्नेंट हो या फिर दो ही दिन हुए डिलीवरी को, तो उस कंडीशन में तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए, क्योंकि उस कंडीशन में रिस्क बढ़ने के चांसेस होते हैं, आपको सीरियस कॉम्प्लिकेशंस देखने को भी मिल सकते हैं। जो प्रेग्नेंट वुमन है और जो ब्रेस्ट फीडिंग वुमन है उन्हें chicken pox जिसे हुआ है उस पर्सन से दूर ही रहना चाहिए, क्योंकि यह प्रॉब्लम जो है बहुत ही तेज़ी से फैलता है एक दूसरे को छूने से। और जो प्रेग्नेंट वुमन है उन्हें बहुत ज़्यादा चांसेस होता है कि अगर वो इन्फेक्टेड पर्सन के कांटेक्ट में आ जाती है तो बहुत ही जल्दी उन्हें होने के चांसेस होते हैं और उसके वजह से बच्चों को भी खतरा हो सकता है। इसलिए प्रेग्नेंट वुमन को जिसे chicken pox हुआ है उसे दूर ही रहना चाहिए। chicken pox के दाने हमें शरीर में कहीं पे भी हो सकता है, यहाँ तक कि वह हमारे आँखों में, बाल में या फिर गले के अंदर तक हो जाता है। chicken pox जब भी होता है तो वो जो पर्सन है जिसे chicken pox के दाने आए हुए उसे काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ होती है, यहाँ तक कि उनका खाना पीना सब कुछ मुश्किल हो जाता है। chicken pox में जल्दी ठीक होने के लिए हमें खाने पीने में भी बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है, क्योंकि क्या होता है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो हम खा लेते हैं जिसके वजह से हमारा जो तकलीफ़ है और ज़्यादा बढ़ने लगती है। अब हम जानेंगे कि chicken pox अगर हमें हुआ है तो हमें क्या khana chaiye.
Chicken pox होने पर हमें डिहाइड्रेशन होने की तकलीफ होती है, मतलब हमारे शरीर में पानी की कमी हो जाती है। इसीलिए हमें chicken pox हुआ है तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीने की कोशिश करना चाहिए। अगर हम पानी को उबालने के बाद में ठंडा करने के बाद पीते हैं तो बैक्टीरिया किल हो जाती है, तो वो पानी सबसे ज़्यादा अच्छा रहता है। इसके अलावा आप नारियल पानी भी पी सकते हो। नारियल पानी क्या करेगा, आपके बॉडी में जो पानी की कमी है उसे भी दूर करेगा और जो कमजोरी आ जाती है उसे भी दूर करेगा। Chicken Pox अगर हमें हुआ है तो हमें छौंक मारी हुई सब्जी नहीं khana chaiye, हमें उबली हुई सब्जी khana chaiye जिसके अंदर तेल नहीं होता है, मिर्च नहीं होता है, या आप सूप भी पी सकते हो। Chicken Pox जब भी होता है तो अगर गले में हो गया है तो काफ़ी तकलीफ होती है खाने पीने में। Chicken Pox अगर हमें हुआ है तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट्स यानी फल खाने चाहिए, खाना कम khana chaiye, फल हमें खट्टे वाले नहीं khana chaiye, हमें मीठे ही फल खाने की कोशिश करनी चाहिए। Chicken Pox होने पर हमें दही khana chaiye, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करनी चाहिए दही खाने का, क्योंकि क्या होता है दही के अंदर में कैल्शियम और प्रीप्रोबायोटिक होता है। दही क्या करता है, जो हमारा जो डाइजेशन है उसे ठीक करता है। इसके अलावा वो त्वचा को भी ठीक करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। Chicken Pox में आप दलिया खा सकते हो, खिचड़ी खा सकते हो, सूजी खा सकते हो, या फिर आप उपमा खा सकते हो। ये सब चीज़ें भी हम chicken Pox में खा सकते हैं। मतलब ऐसी चीज़ें khana chaiye जो पचाने में बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट हो, मतलब हम आसानी से जो चीज़ें पचा सकते हो वो चीज़ हमें khana chaiye. आप ऐसे पदार्थ भी खा सकते हो जिसके अंदर में विटामिन ई हो। विटामिन ई क्या करता है, chicken Pox के वजह से हमें जो दाग धब्बे आए होते हैं उसे ठीक करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है विटामिन ई। अब हम जानेंगे कि अगर हमें chicken Pox हुआ है तो हमें क्या नहीं khana chaiye. अगर हमें chicken Pox हुआ है तो हमें खट्टे फल बिल्कुल नहीं खाने चाहिए, या फिर खट्टे फलों का जो जूस होता है वो भी नहीं पीना चाहिए। क्योंकि क्या होता है, जब भी हमें chicken Pox होता है तो जो chicken Pox के दाने हैं और जो छाले हैं वो हमें गले में भी आ सकते हैं। मतलब सभी को नहीं आता है, लेकिन जब बड़ी माता होती है तो उस कंडीशन में ज़्यादातर चांसेस होता है कि पेशेंट को गले में भी दाने या छाले आ सकते हैं। तो जब हम खट्टे फल खाते हैं तो खट्टे फल में मौजूद जो एसिड होता है वो हमारी जो जलन है और जो तकलीफ़ है उसे बढ़ा सकती है, हमारे दर्द को भी बढ़ा सकती है और जो हमारा जो ठीक होने का टाइमिंग है उसे भी वो लंबा कर सकती है। मतलब जल्दी ठीक होने के बजाय हमें और भी टाइम लग सकता है। इसके अलावा हमें डेयरी प्रोडक्ट्स नहीं खाने चाहिए, ज़्यादा मसालेदार चीज़ नहीं khana chaiye, ऑयली नहीं khana chaiye, तेलीय वस्तु नहीं khana chaiye हमें, या फिर तला भुना हुआ चीज़ नहीं khana chaiye हमें, बहुत ज़्यादा तीखा नहीं khana chaiye, चटपटा तो बिल्कुल भी नहीं khana chaiye. Chicken Pox हमें जब भी होता है तब हमारा पाचन तंत्र मतलब जो डाइजेशन है वो ठीक नहीं रहता है। कुछ लोग क्या करते हैं, chicken Pox होने पर वो नॉनवेज खा लेते हैं, यहाँ तक कि वो बच्चे को भी खिला देते हैं, लेकिन chicken Pox में नॉनवेज बिल्कुल भी नहीं khana chaiye. क्या होता है कि जब chicken Pox होता है तो नॉर्मल जो खाना होता है वो भी हमारा पेट पचा नहीं पाता है, और नॉनवेज जो है वो हेल्दी पर्सन के लिए भी हेवी होता है। तो हमारा जो पेट है जब chicken Pox होता है तो वो बहुत ही हेवी होता है वो पचाने के लिए।
आपकी तकलीफ और भी ज़्यादा बढ़ सकती है अगर आप नॉनवेज खाते हो। बच्चे को तो बिल्कुल भी chicken pox अगर हुआ है तो नॉनवेज नहीं खिलाना चाहिए। chicken pox होता है तो हमारा जो लीवर है वो भी कमज़ोर हो जाता है, इसलिए chicken pox जब भी हमें होता है तो दूध नहीं पीने के लिए कहा जाता है। दूध के साथ में जो दूध से बने हुए अदर चीज़ें होती है उसे भी नहीं खाया जाता है, क्योंकि क्या होता है दूध पचाने में थोड़ा सा हेवी होता है, इसलिए जब तक आपको chicken pox हुआ है, जब तक ठीक नहीं होते तब तक के दूध नहीं पीना चाहिए। इलाज के साथ में अगर आप यह सब चीज़ें खाते हैं या फिर जो चीज़ें नहीं खाना है वो नहीं खाते तो आपकी तकलीफ भी कम होंगी और आप बहुत ही जल्दी ठीक होने लगोगे। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे हो तो please like share and subscribe कीजिएगा। Thank you so much friend, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।